नमस्कार बच्चों, कैसे हैं आप सभी लोग? मुझे उम्मीद है कि आप लोग अच्छे होंगे। तो आज के इस वीडियो में हम लोग करने वाले हैं practice set 27। तो इस practice सेट को स्टार्ट करने के पहले आप लोग को एक ही बात बोलना चाहूंगी, वो क्या, ये जो आपका लेसन नंबर 6 है ना इंडिसेस, ये मैंने ऑलरेडी एक्सप्लेन कर दिया है। तो अगर आपने एक्सप्लेनेशन वाला वीडियो नहीं देखा है तो आप जरूर देखिएगा। उस वीडियो में मैंने इसके, ये चैप्टर के हर एक, हर एक टॉपिक को कवर किया है। तो प्लीज़ आप उस वीडियो को जरूर देखना। ओके, तो चलो अभी practice सेट 27 को स्टार्ट करते हैं। तो हमें क्या करना है, देखो यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस दिए गए हैं जिन्हें हमें क्या करना है, सिंप्लीफाई करना है। बहुत ही सिंपल से क्वेश्चन है, देखो ध्यान से। आपको पता है ना, अगर आपने बेसिक वाला वीडियो देखा रहेगा, मतलब ये लेसन का जो एक्सप्लेनेशन वाला वीडियो था, अगर आपने देखा रहेगा तो आपको एक बात तो समझ में आती होगी। जैसे यहाँ पे ए है, ए रेज टू टू, और यहाँ पे ए का क्यूब है, तो इसका आंसर क्या आएगा, देखो यहाँ पे बेस क्या है, सेम है, तो उसको एक ही बार लिखने का, और पावर्स क्या हो जाते हैं, प्लस हो जाते हैं जब मल्टीप्लाई रहता है ना। तो देखो बेस अगर सेम है तो उसको एक ही बार लिखने का और पावर्स को प्लस कर देने का, ठीक है। ये कौन से केस में होता है, तो मल्टीप्लीकेशन वाले केस में ही ऐसा होता है, ठीक है। तो अभी ये दोनों को प्लस करोगे तो क्या हो जाएगा, A raise to five, two plus three कितना होता है, फाइव, समझे? ओके, तो ये बात समझ में आ गई ना। अब इधर क्वेश्चन आप देख लीजिए, seven raise to four into seven का स्क्वायर। तो अभी इसका आंसर क्या होगा, यहाँ पे लिखिए सॉल्यूशन, क्वेश्चन लिखते हैं seven raise to four into seven का स्क्वायर, ठीक है। अभी देखो दोनों के बेस सेम है तो इसको एक ही बार लिखना, पावर्स को प्लस कर देना, यानी फोर प्लस टू हो जाएगा। अब इसको प्लस करो, फोर प्लस टू करेंगे तो सिक्स, मतलब हमको फाइनल आंसर क्या मिला, सेवन रेज टू सिक्स। देखा आपने कितना आसान है, बेस सेम है तो पावर्स को प्लस कर दो, वेरी सिंपल, ठीक है। तो ये पहला क्वेश्चन, अभी दूसरा वाला कर लेते हैं। चलिए इसको मिटा देती हूँ। देखो अभी ये भी आपको समझ में आता ही रहेगा, बेस भी यहाँ पे सेम है ना, देखो minus eleven minus eleven, okay. तो क्या करोगे, यहाँ पे लिखो पहले सॉल्यूशन, फिर उसके बाद minus eleven into minus eleven, ठीक है, और फिर यहाँ पे, अ, रेज टू फाइव है, यहाँ पे स्क्वायर है। तो देखो बेस क्या है, सेम है, तो क्या करेंगे, इसको एक ही बार लिखने का और जो पावर्स रहेंगे उनको हम प्लस कर देंगे। तो क्या है यहाँ पे फाइव और इसका पावर है टू, इन दोनों को प्लस कर दो तो फाइनल आंसर क्या आएगा, minus eleven raise to seven, five plus two कितना होता है, सेवन ही होता है ना। तो ये हो गया आपका फाइनल आंसर। नेक्स्ट वन देख लेते हैं, यहाँ पे लिखते हैं सॉल्यूशन, क्वेश्चन लिखो पहले, six upon seven raise to three into six upon seven raise to five, ठीक है, इसका पावर थ्री है और उसका पावर, अ, फाइव है, ठीक है, लेकिन दोनों के बेस तो सेम है, तो क्या होगा बताइए, जब बेस सेम रहते हैं तो पावर्स क्या हो जाते हैं, प्लस हो जाते हैं। तो क्या होगा यहाँ पे, six upon seven raise to three plus five, अभी थ्री प्लस फाइव करो कितना आएगा, six upon seven, three plus five करेंगे तो एट आ जाएगा, है ना। तो ये हो गया आपका फाइनल आंसर। ऐसे बॉक्स बना दीजिए, इसको थोड़ा मैं इधर लिखती हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे आपका थर्ड वाला सब क्वेश्चन भी कंप्लीट हो गया। अभी फोर्थ वाला देखेंगे।
तो अब तो आपको समझ में आ गया होगा ना मेथड। देखो यहाँ पे ये है आपका question minus three by five raise to five into minus three by two, three by two और इसका पावर है थ्री। मुझे लगता है यहाँ पे कुछ गड़बड़ है क्या, रुको एक बार क्वेश्चन देखूं मैं। थ्री बाई टू, अच्छा यहाँ पे देखो थ्री बाई टू है, है ना, बेस तो हर सब में सेम दिया है तो यहाँ पे भी सेम होना चाहिए था। थ्री बाई टू और three by two, minus three by two, minus three by two. तो यहाँ पे क्या है, बेस सेम है तो पावर्स को क्या कर देंगे, प्लस कर देंगे इस तरीके से। माइनस थ्री बाई टू और पावर्स क्या हो जाएंगे, प्लस हो जाएंगे, यानी फाइव प्लस थ्री, दोनों को प्लस करिए, फाइव प्लस थ्री, देखो इसका पावर फाइव, इसका पावर थ्री, मतलब आपको फाइनल आंसर क्या मिलेगा, माइनस थ्री अपॉन टू और फाइव प्लस थ्री करेंगे तो एट, ठीक है, इसका पावर क्या आ जाएगा एट। ये हो गया आपका फाइनल आंसर, ठीक है ना। बात समझ में आ रही है कि नहीं? ओके चलिए अभी आगे देखते हैं। ये a raise to sixteen into a raise to seven, तो यहाँ पर आप लिख दीजिए सॉल्यूशन, उसके बाद क्वेश्चन लिखते हैं। अब फिर से देखो यहाँ पे जो आपके बेस है वो क्या है, सेम सेम है, तो एक ही बार लिखना, पावर्स को प्लस कर देना, तो सिक्सटीन प्लस सेवन क्या हो जाएगा, ए रेज टू, दोनों को प्लस करो, छः छः बारह, एक तेरह, ट्वेंटी थ्री, दोनों को प्लस करके देख लीजिए आपको यही आंसर मिलेगा, ठीक है। सिक्सटीन प्लस सेवन कितना होगा, ट्वेंटी थ्री होगा, ठीक है। तो ये हो गया आपका फाइनल आंसर, है ना इजी। लास्ट वाला खुद से करना चाहोगे, चाहो तो खुद से भी कर सकते हो, चलो फिर भी बता देती हूँ। यहाँ पे सॉल्यूशन लिखा, पी अपॉन फाइव इसका power three into P upon five इसका पावर सेवन। तो बताइए क्या यहाँ पे बेस सेम है? जी हाँ, देखो ये भी पी अपॉन फाइव, ये भी पी अपॉन फाइव, तो क्या होगा, पावर्स प्लस हो जाएंगे। तो चलिए कर देते हैं, यहाँ पे लिखेंगे हम P upon five raise to three plus seven. देखो इसका पावर थ्री और इसका पावर सेवन, दोनों को प्लस कर देंगे तो आंसर क्या आएगा, यहाँ पे देखो फाइनल आंसर मैं लिख देती हूँ, P upon five raise to seven plus three, three plus seven कितना होता है, टेन होता है ना, तो इसका पावर आ जाएगा टेन, ठीक है। इसको इंडेक्स भी बोला जाता है, पावर भी बोला जाता है, ठीक है। तो बस इतने ही क्वेश्चंस दिए गए थे। देखा आपने कितना आसान था, practice set ट्वेंटी सेवन कंप्लीट हो गया। देखो इसमें छह ही सब क्वेश्चन थे, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा और ये छठा, ठीक है। तो चलिए आप लोग इसको लिख लीजिए और हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.